Students welcome, स्वागत है आपका इस लेक्चर नंबर ट्वेल्थ में। तो आज जो क्वेश्चंस हम लेके आए हैं, जैसा कि आपको पता होगा, ये इंडिया का top most BEd entrance exam होता है। एनसीईआरटी के एक बीएड स्कूल है, पाँच छः उसमें होता है और हर एक राज्य का बहुत कम ही सीट होता है। तो इसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते होंगे। तो ये अगर बीएड आप करना चाहते हैं तो one of the toughest exam है ये, पूरे ऑल ओवर इंडिया का प्रेस्टिजियस एग्ज़ाम है। और एनसीईआरटी के पाँच छः ही कॉलेज है, उसी में बीएड एंट्रेंस एग्जाम होता है, उसमें हर एक राज्य का अपना कोटा होता है। बिहार से लिए बिहार से मात्र पाँच या छः सीट इस तरह से है। तो उसी का मैं आज एंट्रेंस एग्जाम का क्वेश्चंस लेके आया हूँ। तो आज फिर से मैं पच्चीस क्वेश्चन इसके लिए लेके आया हूँ। तो आइए अब हम लोग वन बाई वन क्वेश्चंस देखते हैं। तो ये हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। जैसा कि इसके बारे में हम बता ही चुके हैं कि ये क्वेश्चंस जो है कहाँ से मैंने लिया है। तो अब देखिए ये क्वेश्चन सबसे पहले ये क्या है कि एक्सपेक्टेड, ठीक है, टाइम इसमें चालीस, ये ऐसा कुछ नहीं है, टीचिंग एप्टीट्यूड का ये क्वेश्चन है। तो देखिए ये जवाहर नवोदय विद्यालय का प्रमुख लक्ष्य क्या है। तो ये जो बच्चा करके आया वो गलत करके आया, इस पर आपको ध्यान नहीं देना। ये हम आपको पहले इग्नू वाले क्वेश्चन बैंक में करवाए हैं कि जो बच्चा जवाहर नवोदय विद्यालय का जो एम है वो क्या है, ग्रामीण क्षेत्रों में मेधावी छात्रों को गुणवत्ता वाली शिक्षा देना, ये उसका मेन एम है। तो मैं फिर से आपको कहूँगा कि ये हमारे प्लेलिस्ट में आप जाइए और प्लेलिस्ट में सारा आप क्वेश्चंस कम से कम जो बीस लेक्चर हमारा आ रहा है तो आप बीस लेक्चर टू एक्स पे करके अब स्पीड तो आप थोड़ा स्पीड करके देख लीजिए। ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल स्पीड पे देखिए, स्पीड बढ़ाने का जब ऑप्शन में जाइएगा तो वहाँ पे स्पीड चेंज करने का आता है, जहाँ पे क्वालिटी के नीचे स्पीड है वहाँ से आप टू एक्स में करके देख लिया कीजिए, ताकि आपका जल्दी से क्या हो जाए, रिविजन्स हो जाए। तो अब हम लोग यहाँ पे आते हैं। तो वन नंबर क्वेश्चन जो था हमारा पहले का किया हुआ निकल गया। अब हम लोग टू नंबर क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वाईफाई स्टैंड फॉर, वाईफाई क्या होता है? तो वाईफाई वायर फ्री जो है, ये इसका आंसर ये बच्चा गलत करके आ गया है। इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो फोर नंबर है, वायरलेस फिडेलिटी। ठीक है, वाईफाई का आंसर है, एग्जैक्ट फुल फॉर्म है वायरलेस फिडेलिटी। तो अब आप ये कहिएगा कि ये एग्जाम में कैसे आ गया, तो ये आईसीटी से रिलेटेड है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो हम लोग बात किए थे, आईसीटी का बार बार यूज होता है अब शिक्षण में, तो आईसीटी के बारे में हम पहले आपको डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए वाईफाई का फुल फॉर्म फुल पूछ लिया है दोस्तों। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है कि शिक्षण के आत्मविश्वास के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है। तो which of the following is essential for self confidence of teacher. तो टीचर का सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए क्या होना है, विद्यार्थियों पर नियंत्रण होना चाहिए, विषय पर अधिकार होना चाहिए, यानी कि विषय के बारे में उसको जानकारी होना चाहिए, आकर्षक व्यक्तित्व होना चाहिए और विद्यार्थियों के साथ मिलनसार होना चाहिए। तो ये सब सारे में जो इंपॉर्टेंट है, बच्चा गलत करके आ गया ये भी क्वेश्चन, इसका जो है फर्स्ट नंबर इसका ऑप्शन होना है आंसर कि विषय पे उसका क्या होना चाहिए, अधिकार होना चाहिए। अगर विषय के बारे में आपका डेप्थ नॉलेज होगा तो आप बच्चों में क्या कर सकते हैं, सिर्फ नियंत्रण आप आसानी से कर सकते हैं बच्चों पे नियंत्रण, यानी कि आप क्लास में अपने देखे होंगे कि दो जो टीचर आपको अच्छे से पढ़ाते हैं उनके क्लास में बच्चा ऐसे भी ज़्यादा अच्छे से रहता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है कि ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस है ना, के याद में मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो मनाया जाता है वो मौलाना अबुल कलाम के याद में मनाया जाता है। तो इसका आंसर दो दोस्तों दो नंबर है कि मौलाना अब्दुल कलाम के नेतृत्व में ये याद में ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ये हमारे शिक्षा मंत्री थे, तो इन्हीं के याद में क्या कर दिया जाता है, मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है दोस्तों हमारा नेक्स्ट वन जो क्वेश्चन है, कह रहा है कि मूल्य शिक्षा विद्यार्थियों को तो अच्छा नागरिक बनाती है, ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो देखिए आज जितना भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं वो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। यानी कि अभी के बाद जितना भी हमारा लेक्चर आएगा वो सब में हम आप देखिएगा कि हम पहले से डिस्कस कर चुके हैं। तो आप 25 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएगा तो हम 25 में 25 क्वेश्चंस तो कह ही रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि 25 क्वेश्चंस हमारे ही सारे वीडियो से आ जाएगा, उसमें हम जो इतना कंसेप्ट आपको सिखाए हैं वो वहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। अब ऐसा हो जाएगा तो फिर तो चलिए बहुत अच्छी बात है कि 25 की 25 क्वेश्चंस हमारे वीडियो से आ जाए। हमारा 25 का 25 कहने का तात्पर्य ये है दोस्तों कि आप मतलब कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्ट मैच करेंगे और जो डायरेक्ट नहीं मैच करेंगे तो इतना ज़्यादा हम लोग यहाँ पे जो कंसेप्ट सीखे हैं उसके आधार पे हम करके लेके आएंगे अच्छा आंसर। इसके बाद नेक्स्ट वन कह रहा है कि एक बच्चा जो व्यवहार की सामाजिक मान्यताओं से अलग है, यानी कि the child who is deviated from socially, यानी कि वो क्या कह रहा है, वो उसमें उसका जो व्यवहार है वो सामाजिक नहीं है, समाज से अलग है, तो वो अपराधी बच्चा कहलाएगा, है ना। बच्चों को समाज से हट के जब वो बिहेवियर करेगा, ठीक है, समाज को क्या करेगा, हानि पहुंचाएगा, वो उल्टा सीधा काम करेगा, तो वो अपराधी बच्चा कहलाएगा। अगर आपका सामाजिक मान्यता जो है या समाज में जैसे आपको चलना है, आपको रहने के लिए नियम कानून दिया गया है, वो सब आप फॉलो नहीं कर-, करिएगा तो फिर आप एक क्या करिएगा, अपराधी बच्चा कहलाइएगा। नेक्स्ट वन है दोस्तों, कह रहा है कि विद्यालय के प्रधानाचार्य की निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है? तो उनका उत्तम संप्रेषण यानी कि गुड कम्युनिकेशन होना चाहिए, गुड leadership होना चाहिए, फ्रेंडली बिहेवियर होना चाहिए। तो इसका जो आंसर है ये दो आंसर है, ठीक है, एक और दो। गुड leadership, जैसे कि आप प्रधानाध्यापक है तो आपके सबसे पहले leadership की क्वालिटी होना चाहिए और आप क्या कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं वो भी एक अच्छा आपके पास क्वालिटी होना चाहिए। तो इसका आंसर जो होगा दोस्तों एक और दो होगा। इसका आंसर जो होगा दोस्तों एक और दो, यानी कि आंसर नंबर चार इसका सही होगा। नेक्स्ट वन है क्वेश्चन हमारे पास फ्रेंड्स कि विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों को प्रभाव के रूप से विकसित किया जा सकता है। अच्छा हाँ, तो ये भी हम क्वेश्चंस पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो आज आपको लग रहा होगा कि हम किस लेवल का क्वेश्चंस आपको करवाए हैं दोस्तों, है ना, ये आप पता कर रहे होंगे ये क्वेश्चंस। अब आप बच्चे, दो चार बच्चे ऐसे हैं कि नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करने लगते हैं कि सर आपका कम ये लेट हो रहा है। तो लेट इसलिए होता है दोस्तों कि ऐसा नहीं कि सिर्फ हम व्यू हमारे चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ जाएँ, व्यू बढ़ जाए, इसके लिए नहीं मैं ये काम कर रहा हूँ। मैं ये काम अपने इंटरेस्ट के लिए कर रहा हूँ। आप लोगों को पता होगा कि अभी हम एक जॉब में आ गए हैं। पहले हम बहुत पहले टीचिंग का काम करते थे, अभी भी टीचिंग का काम करते हैं, हम online classes वगैरह पढ़ाते रहते हैं। ये हमको करने में अच्छा लगता है। अब आप फिर कोई बच्चा बोलेगा कि आपका सब्सक्राइबर और व्यू आएगा तो पैसा मिलेगा, तो हाँ हम थोड़ा ग्रीडी भी हैं, अगर हम ऐसा मेहनत कर रहे हैं तो कुछ पैसा तो मिलेगा ही ऑब्वियसली, मतलब फ्यूचर में अगर ये चैनल बड़ा होगा तो ऑब्वियसली पैसा मिलेगा। सारा ओपन है इसमें, आपको भी पता है हमको भी पता है, ऐसा कुछ है नहीं। तो ये क्वेश्चंस भी हम तो हम ये कंटेंट बता रहे थे कि हमारा लेक्चर आने में थोड़ा लेट इसीलिए हो जाता है दोस्तों। तो इस पर अगर आप हमारी बातों से सहमत है तो नीचे सेक्शन में लिखिएगा कि लेट आ रहा है, लेकिन हाँ हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि हम बारह से पहले आपका लेक्चर ये ख़त्म कर देंगे। तो क्वेश्चंस कलेक्ट करने में, ढूँढने में हमको टाइम देना पड़ता है और थोड़ा टाइम हमारे पास कम रहता है। तो चलिए, इतना बात तो मैं लेक्चर में करता नहीं था, तो आज ये बात ही भी करनी ज़रूरी थी। तो ये हो गया। तो ये क्या कह रहा है, स्वयं अभ्यास करके, इसके बारे में भी पहले हम आपको बता चुके हैं, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा डिस्कस हम नहीं कर रहे हैं। तो आज ये क्वेश्चन देख के हमको भी बहुत खुशी हो रहा है कि इतना क्वेश्चन मैं पहले आप लोगों को करवा चुका हूँ। शिक्षण के पहले शिक्षक को क्या होना चाहिए, तो आवश्यक अधिगम, अधिगम का मतलब लर्निंग स्रोतों से व्यवस्था करने चाहिए, तो हाँ अरेंज रिक्वायर्ड लर्निंग सोर्सेज, तो ये होना चाहिए। Prepare lesson for plan for teaching, हाँ तो हमको क्या पढ़ाना नहीं पढ़ाना, पाठ्य वस्तु जैसे कि हम यहाँ पे कलेक्ट करते हैं पहले कि ये ये चीज़ हमको बोलना है, फिर उसको हम आंसर से वेरीफाई करते हैं, फिर मैं आपके पास लेके आ सकता हूँ। Test preview knowledge of the student, हाँ स्टूडेंट पहले क्या जान रहा है नहीं जान रहा है, है ना, उसको भी पूछना ज़रूरी है। तो इसमें चारों आंसर सही है, उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट में नंबर थर्टी है दोस्तों कि शिक्षक गुणवत्ता निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करता है। तो देखिए ये जो है कि शिक्षण गुणवत्ता यानी कि the quality of teaching is reflect through, तो विद्यार्थियों की सफलता के प्रतिशत से, है ना, शिक्षण गुणवत्ता की बात कर रहा है ना, शिक्षण गुणवत्ता, ये आप ध्यान दीजिएगा। इस तरह से तीन चार क्वेश्चंस आएगा, तो हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर जो जो क्वेश्चंस इस तरह का आपको बार बार मैच कर रहा है वो आप एक जगह से लिखते रहिए। यहाँ शिक्षण गुणवत्ता है, है ना, यानी कि quality of the teaching, teacher का क्वालिटी नहीं पूछ रहा है, टीचिंग का क्वालिटी पूछ रहा है। एक था क्वालिटी ऑफ टीचर, कि टीचर क्या पढ़ाया नहीं पढ़ाया ये कैसे आपको पता चलेगा, तो हम पासिंग प्रतिशत से बात कर रहे थे वहाँ पे। तो दो तीन आंसर इसमें बार बार वेरीफाई हो रहा है, तो इसको आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो विद्यार्थी इसमें क्या है कि शिक्षक गुणवत्ता निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करता है, तो इसका जो आंसर है विद्यार्थियों द्वारा पूछे गए प्रश्नों की गुणवत्ता से, है ना, कि वो कैसा किस क्वालिटी का प्रश्न पूछ रहा है। जैसे कि आपको देखिए एक टीचर बहुत कम पढ़ाता होगा, बहुत अच्छा नहीं पढ़ाता होगा, तो उसमें आप क्वालिटी का क्वेश्चंस भी अराइज नहीं कर पाते होंगे। लेकिन एक टीचर क्या होता है, एक क्वालिटी का एजुकेशन आपको देता होगा, एक डेप्थ तक जितना आपको चाहिए उतना नॉलेज आपको देता होगा, तो आपके मन में फिर उस तरह का क्यूरियोसिटी भी जगता होगा और फिर उस तरह का आप उससे क्वेश्चन पूछते होंगे। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो वो थर्ड नंबर है। इसका जो आंसर है दोस्तों वो क्या है, थर्ड नंबर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों फोर्थ नंबर क्वेश्चन, ये थर्टी वन नंबर क्वेश्चन। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन है प्रभावशाली शिक्षण का एक कार्य है, है ना, यानी कि effective teaching is the function of, जोर से बात करना, तो जोर से बात करना कोई कार्य तो नहीं हुआ। शिक्षण की विधियां आप कैसे पढ़ाते हैं, चलिए इसको हम कुछ देर के लिए मान लेते हैं। इसके बाद कह रहा है कि शिक्षण सामग्री का उपयोग, इसको भी हम मान लेते हैं कि प्रभावशाली अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग का, यानी कि यूज ऑफ मैक्सिमम सेंस। हाँ, तो ये एग्जैक्ट इसका आंसर सही है दोस्तों कि effective teacher teaching is the function of, तो आपको सारा एक्टिव वहाँ पे आपको देखना भी पड़ना देखना भी पड़ेगा क्लास को अच्छे से, अच्छे से आपको सुनना भी पड़ेगा, अच्छे से आपको समझना भी पड़ेगा, यानी कि आप ऑल डायमेंशन में जब तक अलर्ट नहीं रहिएगा तब तक आपका क्लास सही से शांति से नहीं रहेगा। तो ये इसका जो आंसर है, ये रेड वाला इधर है, ये एक टीचर ने सही किया है, तो इसमें ऐसा नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो फोर होगा दोस्तों।
नेक्स्ट वन है, यदि कुछ विद्यार्थी जानबूझकर शैतानी करके कक्षा में अनुशासन खराब करने की कोशिश करते हैं तो शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे, है ना? तो उन विद्यार्थियों से बात करेंगे। तो ये भी क्वेश्चंस हम बहुत पहले आपको बता चुके हैं, है ना। इसमें भी हम बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे कि क्वेश्चंस भी हम पहले आपके पास लेके आ चुके हैं, सॉरी। नेक्स्ट है क्वेश्चंस कि शिक्षण अधिगम यानी कि टीचिंग लर्निंग जो है आ, के दौरान विद्यार्थियों की अधिकतम सहभागिता किस में होती है? तो लेक्चर मेथड में, डिस्कशन मेथड में और डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड में। तो आपको देख के ही पता चल गया होगा, डिमॉन्स्ट्रेशन यानी कि जब टीचर आता है और लेक्चर देते रहता है तो बहुत बच्चा को नींद भी आने लगता है, लेकिन जब परिचर्चा होती है उस पर, है ना, कुछ प्रदर्शन किया जाता है तो आप ज़्यादा उसमें सहभागिता करते हैं, तो इसलिए इसका आंसर फोर होगा। और ये भी क्वेश्चन मैं पहले करा चुका हूँ। नेक्स्ट वन है कि शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण चुनौती क्या है? ये भी क्वेश्चन हम पहले करा चुके हैं कि सबसे महत्वपूर्ण चुनौती क्या है, तो प्रश्न पत्र निर्माण करना, तो ये तो बहुत महत्वपूर्ण चुनौती नहीं है। आ, कक्षा में अनुशासन बनाने रखना, तो चलो अभी मान लेते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को रुचिकर बनाना, तो हम पहले भी ये आपको करवा चुके हैं। तो इसमें क्या है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को रुचिकर बनाना जो है सबसे इम्पोर्टेंट इसमें है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन का आंसर थर्ड नंबर है। नेक्स्ट वन है कि भारत के प्रथम शिक्षा, भारत में प्रथम शिक्षा नीति जो आई थी 1968 में आई थी। ये भी कल या परसों वाले क्वेश्चंस में हम करवाए थे, जो कि क्वेश्चंस कहाँ से लिए थे, हम छत्तीसगढ़ बीएड एंट्रेंस एग्जाम से लिए थे। तो ये आप ध्यान रख के चलिए कि मैक्सिमम जो आ, जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं बीएड के ना, या तो वो इग्नू को फॉलो करते हैं, नहीं तो वो बीएचयू को फॉलो करते हैं, नहीं तो वो एनसीईआरटी का जो बीएड एंट्रेंस एग्जाम होता है R I E C double E, आप नेट पे सर्च कीजिएगा R I E regional institute of education C double E करके आता है, एक एग्जाम होता है, तो आपको पता चल जाएगा इसके बारे में, R I E C double E. चलिए मैं इतना भी आपको बता दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर। थर्टी सिक्स जो है हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि विद्यार्थी विषय वस्तु को समझाया गया माना जाएगा यदि वह प्रश्न पूछता है। कठिन प्रश्न आपसे पूछता है तब आप समझिएगा, अर्थपूर्ण प्रश्न पूछता है तब, लंबे प्रश्न पूछता है तब, और बहुत से प्रश्न पूछता है तब नहीं। इसका आंसर बी नंबर होगा कि आपको एक मीनिंगलेस क्या करे, क्वेश्चन से राइज करे। कोई भी क्वेश्चन कैसा भी राइज कर देगा तो अब आप नहीं कहिएगा। जब वो समझ गया तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, मीनिंगलेस क्वेश्चंस आपसे क्या करेगा, सॉरी मीनिंगफुल इसका होगा, मीनिंगलेस नहीं, मीनिंगफुल राइज करे, sorry for that. Next one है, यदि बच्चे विषय को ना समझे तो क्या करेंगे, है ना। तो विषय को अगर नहीं समझेंगे तो आप स्कूल छोड़ देंगे, ये कोई कारण थोड़ी ना हुआ। अधिगम अभ्यास करना, पूरा मोर एक्सरसाइज, तो चलिए इसको मान लेते हैं कि और अभ्यास कराएंगे। घर पर स्वाध्याय करना, स्वाध्याय कराना चाहिए, तो इसको भी चलिए मान लेते हैं। निदानात्मक शिक्षण देना चाहिए, हाँ, तो ये इसका ज़्यादा ये एग्जैक्ट आंसर सही है। रेमेडियल हम उसको प्रोवाइड करेंगे, टू प्रोवाइड रेमेडियल टीचिंग, उसको हम रेमेडियल टीचिंग क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे, ताकि वो फिर से वो समझ सके। तो सीबीएसई के जो स्टूडेंट होंगे उनको रेमेडियल क्लास लगाया जाता होगा, तो अभी कुछ याद आया होगा, बड़ा कैसे कैसे वो जाते हैं, उनको अभी अच्छा फील हो रहा होगा कि हम जाते थे, तो अपना दिन आप याद कर लीजिए।
समूह गतिविधियाँ की सफलता की विशेषता, यानी कि ग्रुप लर्निंग किस चीज़ पे डिपेंड करता है, तो कितना संख्या में आप ग्रुप बना रहे हैं इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। कोहेसिवनेस ऑफ समूह, समूह का सामंजस्य और उसमें सामा-, सामंजस्य कैसा है, लोग एक दूसरे से कैसे मेल मिलाप रख रहे हैं, इस पे डिपेंड करता है। तो इसका आंसर चार नंबर होगा। थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन कह रहा है कि शिक्षक का प्रमुख ध्येय क्या होना चाहिए। हाँ, तो प्रमुख ध्येय वही होना चाहिए, तर्क क्षमता विकसित करना चाहिए, सोचने की क्षमता विकसित करना चाहिए, सूचना प्रदान करना चाहिए। तो ये एक दो तो सही हो ही रहा है, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, चार नंबर होगा दोस्तों। नेक्स्ट वन है फोर्थ नंबर, एन आई ओ एस का फुल फॉर्म क्या है, है ना। एन आई ओ एस का फुल फॉर्म है national institute of open schooling है। इसका जो आंसर है national institute of open schooling, है ना। एन आई ओ एस का national institute of open schooling, ऐसे इसको एक बार आप सर्च कीजिएगा, अभी हम ऑप्शन देख के थोड़ा कंफ्यूज हो गए, लेकिन हमको दो याद है। नेक्स्ट है, लाल जो आंसर है वो टीचर का करेक्ट किया हुआ है। एक परियोजना हेतु समूह का आकार लगभग, तो ये आप याद कर लीजिए, ये भी आपको लिखने का, ये लिखने वाला क्वेश्चन है, चार होना चाहिए, यानी कि प्रोजेक्ट में, ठीक है, for a project the approximate size of a group is four, तो ये फोर आपको याद रखना पड़ेगा। फोर्टी टू है दोस्तों कि इनमें से कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइट है, तो इसके बारे में तो सब जानते होंगे। कल इसके ये तो ये इन्होंने धमाल मचा दिया R R B, N T P C और ग्रुप डी एग्जाम के लिए। और मैं जब पर चर्चा चलनी गई है तो हम इस पर आप एक बात आपको अनाउंस कर देते हैं कि जो साइंस जो लेटेस्ट पेपर आया था, आपको पता होगा इस बार आरआरबी के ग्रुप डी एग्ज़ाम में, है ना, और ए एल पी के एग्ज़ाम में, तो जब ये बीएड का एग्ज़ाम ओवरऑल ख़त्म हो जाएगा, इसका एंट्रेंस एग्ज़ाम एडमिशन हो जाएगा, तो मैं इस चैनल पे साइंस का लेक्चर लेके आएगा एन सी आर टी पे बेस्ड, बहुत ही डेप्थ क्वेश्चन में। अगर आपको इसका डेमो देखना होगा तो ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पे उसका कुछ क्वेश्चंस भरे पड़े हैं, तो आप वहाँ पे जाके देखिए और नीचे कमेंट में कमेंट भी हमको कर सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में आर आर बी ग्रुप डी का जब एग्जाम होगा और एन टी पी सी का जो लोग फॉर्म भरे होंगे तो उनको हम साइंस का प्रिपरेशन यहाँ पे इतना ही डेप्थ से करवाएंगे। तो आज हमारा इस चैनल पे दो तीन अनाउंसमेंट हो गया, इसलिए थोड़ी बात भी हो गई होगी, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। नेक्स्ट वन है कि एक अच्छा शिक्षक वह होता है। हाँ, तो ये भी हम पहले करवा चुके हैं, जो विद्यार्थियों को क्या करता है, सीखने के लिए प्रेरित करता है, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा डिस्कशन का ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज का कि एक प्रभावशाली शिक्षक हुआ है, तो ये भी तो इसका आंसर भी सेम एग्जैक्टली वही है कि जो बच्चों को अच्छे से सीखने हेतु क्या करता है, प्रेरित करता है। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा डिस्कशन का, अच्छा हाँ हाँ यहाँ पे हमको एक बात और बताना था। देखिए यहाँ पे फिर ये गृह कार्य वाला भी क्वेश्चन आ गया। तो देखिए हम इस ये जो क्वेश्चन है लेक्चर नंबर फोर में करे थे, लेक्चर नंबर फाइव में करे थे और फिर लेक्चर नंबर हम ट्वेल्व में कार कर रहे हैं। तो लेक्चर नंबर फाइव में मैं यही क्वेश्चंस बताया था, दो नंबर ऑप्शन है ना, लेक्चर लेक्चर फाइव में ये ध्यान से आप देखिएगा, लेक्चर फाइव में हम लोग दो नंबर क्वेश्चन ही बताए थे आपको, तो ये तीन नंबर क्वेश्चन इसका नहीं होगा दोस्तों, ध्यान से आप देखिए तीन नंबर इसका गलत है। लेक्चर फोर अभी हम प्लेलिस्ट से, ध्यान से हमारी बात सुनिएगा, लेक्चर फोर हम अभी प्लेलिस्ट से पूरे ही हटा दिए हैं। लेक्चर फोर का हम एक फ्रेश अपडेटेड वर्जन अपलोड करेंगे जब ये टोटल बीस पार्ट ख़त्म हो जाएगा तब। ऐसा इसलिए करेंगे कि लेक्चर फोर में हमारे से आंसर कॉपी करने में चार पांच क्वेश्चंस का आंसर उल्टा कॉपी हो गया है, तो आप लेक्चर फोर के लेके बहुत ज़्यादा परेशान ना हो। लेक्चर फोर का जो अपडेटेड आंसर की है वो हम ट्वेंटी जब लेक्चर आ जाएगा तो उसके बाद हम उसको अपलोड कर देंगे, तो आप उसको ध्यान रखिए कि इसका जो आंसर होगा वो दो नंबर होगा, ठीक है। गृह कार्य वाला कंसेप्ट थोड़ा सा भूल जाइए अभी, है ना, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। ये सेम क्वेश्चन चार में भी मिलेगा, पाँच में भी मिलेगा और ये बारह नंबर आज भी मिल रहा है। तो पाँच में तो मैंने थर्ड नंबर सही बताया है और यहाँ पे लेक्चर बारह में भी, सॉरी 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 पाँच में हम लोग ये ये वाला ऑप्शन सही बताया, ये वाला ऑप्शन वहाँ पे थर्ड में था। तो आप इसका दो नंबर आंसर याद रखिए, गृह कार्य वाला आंसर याद नहीं रखिए। नेक्स्ट वन है forty five number question. Forty five number जो क्वेश्चन है हमारा, ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, कि प्रभावशील अधिगम हेतु विद्यार्थियों को होना चाहिए, कैसा होना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा एक और दो, दोनों सीखने योग होना चाहिए, है ना, और अभिप्रेषण करने के लिए योग भी होना चाहिए। तो एक और दो होगा। आप इसमें समझ रहे होंगे, इसमें टोटल क्वेश्चन जो था थर्टी क्वेश्चन था दोस्तों, तो हम आपके पास पच्चीस क्वेश्चन ही लेके आ रहे हैं। तो अभी तक हमारे तीन सेट का पाँच क्वेश्चन प्लस पाँच क्वेश्चन प्लस पाँच क्वेश्चन बच गया है। तो दो और सेट आपको ऐसा मिलेगा जिसमें तीस तीस क्वेश्चन होगा, तो ये सब मिला के हम एक नया नया लेक्चर लेके आ जाएंगे पच्चीस क्वेश्चंस का। तो इसमें आप ध्यान दीजिएगा कि इसमें तीस क्वेश्चन है, लेकिन हम पच्चीस क्वेश्चन ही लेके आए हैं। तो आज थोड़ी बात भी हो गई, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर लास्ट तक आप आ गए हैं तो ये सारा कंसेप्ट आपको पता चल गया होगा। और फिर आज थोड़ी देर बाद ही एक और लेक्चर आ जाएगा, यानी कि आज आपको दो लेक्चर देखने को मिलेगा। तो आज ट्वेल्व के बाद थर्टीन भी आज ही आपको देखने को मिलेगा। तो तब तक के लिए इतना ही, थैंक यू।